नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों जो देखा जो पढ़ा वो सच है। मुर्गी पालन के व्यवसाय में लाखों का मुनाफा प्राप्त करना आपकी चाह है। दोस्तों, आपने निश्चित कर लिया है कि हमने मुर्गी पालन के व्यवसाय को इसीलिए चुना है कि आज से आगे इस व्यवसाय के माध्यम से होने वाला मुनाफा इतना होना चाहिए कि जिससे हमारी घर गृहस्थी आसानी से चल सके। लेकिन मुर्गी पालन के व्यवसाय में लाखों का मुनाफा कमाने के बीच में सबसे बड़ी दरार जो आती है वह आती है दोस्तों मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां। हाँ दोस्तों, मेरे मुर्गी पालक भाइयों को मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां कभी पहचान में नहीं आती है और जब आती है तो दोस्तों मेडिसिन मिल नहीं पाता है और जब मेडिसिन मिलता है तब तक बहुत देर हो जाती है। ऐसे में ऐसी कोई दवा है कि जो मेरे मुर्गी पालक भाई को आने वाली बीमारियां आने के बाद हमारे मुर्गी पालन के फार्म को सुरक्षित रख सके। दोस्तों, जब बीमारी पहचान में नहीं आ रही है, डॉक्टर फोन नहीं उठा रहा है और मेडिसिन कौन सा देना चाहिए नहीं समझ रहा है, ऐसे में दोस्तों गरीबों का ब्रह्मास्त्र है और साथ ही में दोस्तों एक ऐसी दवा है कि जो संजीवनी बूटी का काम कर दे। ऐसे में दोस्तों आपकी तकलीफ दूर करने वाली इस दवा का नाम है लेक्झीन पाउडर। लेकिन लेक्झीन पाउडर का इस्तेमाल मुर्गी पालन में करने से कौन से फायदे होते हैं, कौन सी बीमारियां दूर हो सकती है और मुर्गी पालन में लेक्झीन पाउडर का इस्तेमाल कितने प्रतिशत करना चाहिए, कितने दिनों के बाद करना चाहिए, कौन से मौसम में करना चाहिए और लगभग इसकी कीमत और प्रमाण क्या होता है, ये आपको जानना है। कब देना है, कैसे देना है, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। लेकिन जिस मुर्गी पालक भाई के पास लेक्झीन पाउडर है वो विश्व की आने वाली हर बीमारी को वहां पर बहुत बड़े पैमाने पर रोकने में कामयाब होता है। क्या आपके पास लेक्झीन पाउडर है? अगर हाँ तो बहुत बढ़िया, अगर ना तो आज के आज यह वीडियो देखने के बाद अगर आप यहां से निकलकर शहर में आ चुके होंगे या जाने वाले होंगे तो आपसे हाथ जोड़ता हूं भाइयों, कृपया लेक्झीन पाउडर लाइए, क्योंकि मुझे पता है दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में जब एक भी चूजा, एक भी मुर्गी या मुर्गा मर जाता है तो दोस्तों घाव सीधा जेब पर नहीं तो दिल पर लग जाता है। और आपको पता है नुकसान हजार का हो, दो हजार का हो, आदमी सह लेता है, लेकिन जब घाव ही अपने दिल पर लग जाता है दोस्तों तो आदमी घायल नहीं होता है, पूरी तरीके से उसका कॉन्फिडेंस निकल जाता है। मैंने ये सभी दिक्कतों का सामना किया है, मेरे पर क्या गुजरी थी मुझे पता है दोस्तों, इसलिए आप पर क्या गुजर सकती है मुझे इसकी जानकारी है दोस्तों। इसीलिए दोस्तों मैंने जो भुगता है वो आप ना भुगते, मैंने जो तकलीफ सही है वो आप ना सहे, इसलिए दोस्तों आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं मुर्गी पालन का सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र, जो कि सबसे किफायती और कारगर है। इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। बीमारी कौन सी भी रहने दीजिए, दिक्कत का हो जाएगा सॉल्यूशन। इसलिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद अगर आ जाए तो जरूर कर दीजिए लाइक, ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास भेजने के लिए कर दीजिए शेयर। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करके वीडियो को कर दीजिए शेयर। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं दोस्तों, आपके लिए दिन रात मेहनत करके वीडियो बनाता हूं ताकि आपकी मदद हो सके। इसलिए आपसे एक ही गुजारिश करता हूं कि मैं तो आपको अपना मान चुका हूं, क्या आप भी मुझे अपना मानते हो? अगर हां तो जरूर Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, मुर्गी पालन में लेक्झीन पाउडर क्या अहमियत रखता है, क्या लेक्झीन पाउडर की ताकत है और किस तरह से पहचान में आने वाली या न आने वाली बीमारियों की बीमारियों को रोकने की काबिलियत इस लेक्झीन पाउडर में है। दोस्तों, आपने पूरे पुराने जमाने में इतिहास को टटोला होगा। दोस्तों, जब अपना पुराना इतिहास देखा जाए तो जब जब लड़ाइयां होती थी दोस्तों, तो जब अगली सेना आप तक पहुंचती थी तो दो तरीके से काम होता था। आपके पास अगर वहां पर सेना सागर कम हो तो ऐसे में आप क्या करते थे कि आपके धुरंधर जो सेनापति थे वो आने वाले सेना सागर को रोक देते थे ताकि पीछे से उनको मदद पहुंचे, और जब मदद पहुंच जाती थी तब वो उन पर टूट कर पड़ते थे ताकि ना उनका नुकसान हो ना साथ ही में दोस्तों कोई उनकी एक इंच भी जमीन लूट सके। इससे वह कामयाब होते थे। लेकिन मुर्गी पालन के व्यवसाय में भी शरीर के अंदर जब बीमारियां प्रवेश करने की कोशिश करते हैं तो ऐसा ही लड़ाइयों का रणसंग्राम उठता है दोस्तों। ऐसे में हमें वहां पर बीमारी आने से पहले रोकना तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन बीमारी तो आ चुकी है, पहचान में तो आ नहीं रही है। ऐसे में किया क्या जाए, क्योंकि हर कोई तो दोस्तों अमीर नहीं है, हर कोई शहर में रहता नहीं है, उनको 50-50 किलोमीटर किलोमीटर जाके दवा का प्रबंध करना पड़ता है। और ऐसे मेरे भाई है दोस्तों कि जिनके पास तो डॉक्टर और उन डॉक्टर के पास वो कभी पहुंच ही नहीं पाते हैं दोस्तों। इसलिए आपकी तकलीफ मेरी तकलीफ है और आपकी समस्या मेरी समस्या है। सॉल्यूशन देख लीजिए।
दोस्तों, जब बीमारी पहचान में ना आए, आपको ना समझे कि मुर्गियों को क्या बीमारी हुई है, तो दोस्तों लेक्झीन पाउडर का इस्तेमाल कर दीजिए। लेक्झीन पाउडर किसी भी बीमारी को 100% वहां पर रोक तो नहीं पाएगा, लेकिन बीमारियों का बढ़ने वाला प्रतिशत 100% रोक देगा, ये मैं यकीन के साथ कह सकता हूं। इसलिए दोस्तों लेक्झीन पाउडर को मैं यूं ही दोस्तों मुर्गी पालन व्यवसाय का गरीबों का ब्रह्मास्त्र नहीं कहता। दोस्तों एक तो लेक्झीन पाउडर का सबसे बड़ा और बढ़िया गुण है दोस्तों, बहुत ही किफायती दरों में मिलता है, 50 60 70 में मिल जाता है दोस्तों। हर सिटी जिले में थोड़े अलग रेट हो सकते, लेकिन 70-80 के ऊपर नहीं है दोस्तों, उसके आसपास ही मिल जाएगा। दूसरी बात, इसका इस्तेमाल 12 माह में कौन से भी मौसम में, बदलने वाले मौसम में आप कर सकते हो। तीसरी बात, इसका इस्तेमाल बीमारी होने से पहले भी किया जा सकता है, बीमारियां होने के बाद भी किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों अगर लेक्झीन पाउडर हम देते हैं तो बीमारियां होने की स्थिति में लेक्झीन पाउडर करता क्या है, मैंने अभी आपको मिसाल के तौर पर समझा है कि लेक्झीन पाउडर जो है सिर्फ बीमारी को रोकने में कामयाब हो सकता है, बीमारी को बढ़ने से रोकता है, लेकिन बीमारी को खत्म नहीं कर सकता है। इसलिए दोस्तों लेक्झीन पाउडर का काम है कि अपने शरीर के अंदर, यानी मुर्गियों के शरीर के अंदर जो आने वाली बीमारियों के जीवाणु और विषाणु है उनको खत्म करने की कोशिश करता ही नहीं है, वो सिर्फ उसको रोक लेता है। तब तक हमें क्या करना है कि मुर्गियों पर आने वाली बीमारियों को पहचानना है और उस पर कौन-कौन सी बीमारियां जो है उस पर कौन सा मेडिसिन कारगर होगा उसकी जानकारी लेकर तब तक लाना है। अब आप समझ लीजिए कि आपके पास लेक्झीन पाउडर नहीं है और ऐसी स्थिति में आपके पास वो मालूमात भी नहीं है कि कौन सी बीमारी और आपको तो लाना है मेडिसिन, ऐसे में बहुत दूर होगा तो दोस्तों अगर आप मेडिसिन लाएंगे तब तक तो आप, आपकी मुर्गी बीमार गिर जाएगी, मर जाएगी। तो ऐसे में लेक्झीन पाउडर देना है पहले और उसके बाद आपको जो उचित मेडिसिन है वो लाना है और उसके बाद ही दोस्तों आपको आगे की प्रोसेस करनी है। आ, दूसरी बात दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट आपको बतलाता हूँ कि ये सभी बातें करते हुए आपको एक और बात जाननी होगी, समझनी होगी कि हम तो इतना सभी बातों का जो है अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन ये सभी बातें करते हुए हमने तो अभी बीमारियां पहचान में लाने के लिए डॉक्टर नहीं है, फार्म तो आपका 50-100 मुर्गियों का है। दोस्तों हम आपका फैमिली डॉक्टर बनना चाहते हैं और आपको कोशिश के करके दोस्तों पूरी जानकारी जो है प्रोवाइड कर लेंगे। इसके लिए आपको 8421826262 नंबर पर पहले व्हाट्सएप पर नाम और पता लिखवा कर भेजना है और इसी नंबर पर मुझसे कॉल करना है। दोस्तों लक्षण मैं पूछूंगा वैसे बताना है और आपकी बीमारियों का सोल्यूशन मैं आपको दे दूंगा। फैमिली डॉक्टर संकल्पना में जुड़ने के लिए क्या क्या करना चाहिए, कौन सी बातों को फॉलो करना होगा, इसके लिए आप संपर्क कर सकते हो मेरे नंबर 8421826262 पर।
तो भारतवर्ष का कोई भी मेरा मुर्गी पालक भाई हो, आप डरिए मत, यहाँ पर बेझिझक बेफिक्री से इस नंबर को डायल करके मुझसे बातचीत कर लीजिए। कोशिश करूंगा आपकी हर समस्या को दूर करने की, लेकिन एक बात ध्यान में रखें कि दोपहर तीन से लेकर शाम के आठ बजे तक ही कॉल कीजिए, क्योंकि बाकी समय में मेरी मीटिंग्स रहती है, ताकि आपको भी तकलीफ ना हो और मुझे भी तकलीफ ना हो। इतनी सिर्फ दोस्तों यहाँ पर आप याद रखिए, ताकि आप समझदार हो, दूसरों का दूसरों का टाइम भी आप समझ सकते हो कितना महत्वपूर्ण है। अभी लेक्झीन पाउडर देने के बाद बीमारियों का प्रतिशत बढ़ गया, जो जो बढ़ने वाला था सॉरी वो घट गया। अभी आपको उचित मेडिसिन देना है ताकि आपकी मुर्गी तंदुरुस्त होने के तरफ अग्रसित हो जाए। अभी रही बात कि इसका प्रमाण क्या लेना है, एक लीटर शुद्ध पानी लेना है, उसमें एक ग्राम आपको लेक्झीन पाउडर मिक्स करना है और मुर्गियों को सुबह और शाम के वक्त दे देना है। सुबह यानी कि आठ नौ बजे दीजिए और शाम का वक्त यानी कि दोपहर के बाद दो तीन बजे रख दीजिए दोस्तों। इस तरह से दे दीजिए तीन दिन। बीमारी होने की स्थिति में तीन दिन दीजिए और तीन दिन दीजिए, और बीमारी नहीं होगी तो पंद्रह दिन में तीन दिन कंटिन्यूस दो बार दीजिए दोस्तों, बीमारी होने की संभावना खत्म हो जाती। अगर आपने अभी तीन दिन दिया, उसके बाद दो दिनों के बाद बीमारी को कुछ लक्षण दिखाई दे रहे, तो ऐसी स्थिति में आप एक दो दिन के बाद गैप से और तीन दिन दे सकते हो, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। एक लीटर शुद्ध पानी में एक ग्राम लेक्झीन पाउडर इस्तेमाल करते हुए थोड़ा बहुत इसका प्रमाण कम ज़्यादा हो गया मात्रा का तो कोई फर्क गिरता है क्या? तो ज़्यादा तो कोई बेकार असर नहीं होता है दोस्तों, इसलिए आप बेझिझक बेफिक्र से दे सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कोई कोई पूछता पूछता है कि एक लीटर शुद्ध पानी का मतलब क्या है? कुछ नहीं, उस पानी को एक लीटर को आपको गर्म करना है, उसके बाद उसको ठंडा करके उसके अंदर यहाँ पर मिला कर देना है, ताकि बहुत सफलता से आप आगे बढ़ सकोगे। अभी इतना सारा करते हुए दोस्तों आप सफल होगे, कभी दिक्कतें आएगी तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर व्हाट्सएप पर आपका नाम पता भिजवा कर एक कॉल कर दीजिए, प्रयास करूंगा आपकी मदद करने का दोपहर तीन से लेकर आठ बजे तक। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको बारह माह तक इसका इस्तेमाल करना है, कभी भी कीजिए, लेकिन पहले आपसे विनती करता हूं कि आप अपने फार्म पर कृपया दोस्तों लेक्झीन पाउडर लाकर रखिए, क्योंकि दोस्तों हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। और दोस्तों मैं एक बात और कहता हूं कि प्यास लगने के बाद कुआं खोदने का मतलब है कि अपना कौन सा भी छोटा बड़ा कारोबार हो उसको वहां पर जो है दोस्तों भविष्य में अंधेरे के गर्त में ढकेलना है दोस्तों, इसलिए ऐसी गलती मत कीजिए। जब ज़रूरत है तब तो आपको लानी पड़ेगी, लेकिन ज़रूरत से पहले पता है कि मुर्गी पालन में इसकी ज़रूरत कभी भी गिर सकती है तो पहले ही ला कर रखिए। तो इसलिए दोस्तों अगर मुर्गी पालन के व्यवसाय को आपको सही तरीके से चलाना है, लाखों का मुनाफा इससे प्राप्त करना है, तो एक आसान तरकीब है, लेक्झीन पाउडर को लाकर रखिए दोस्तों, ताकि आपकी हर परेशानी दूर हो सके।
तो दोस्तों, इसके बारे में क्या है आपका सोचना, आपको अगर हो कुछ पूछना तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आप टाइप करके भेज दीजिए। तो दोस्तों, यहाँ से आगे मुझे वादा कीजिए, वचन दीजिए कि आप बहुत जल्दी शीघ्रता से लेक्झीन पाउडर अपने फार्म पर लाकर रखोगे। दोस्तों, क्या मैंने इस सलाह के लिए आपसे एक रुपये लिया? दोस्तों कुछ भी नहीं। तो इसलिए दोस्तों मेरा इसमें कोई स्वार्थ नहीं है। अगर आपको सही तरीके से सफल मुर्गी पालन करना है तो लेक्झीन पाउडर का इस्तेमाल करना ही होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के बारे में क्या है आपकी राय, अगर आपको कुछ हो पूछना तो ज़रूर दोस्तों कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो ज़रूर एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई, मुर्गी पालक भाइयों को ऐसी समस्याएं सताती होगी, इसलिए कृपया आपसे विनती करता हूं कि इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए इस वीडियो के लिंक को ज़रूर शेयर कर दीजिए। रहा होगा अगर आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाइयों से, मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा और आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो एक ही बात को ध्यान में रखिए कि दिन रात मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं और आपकी मदद करने की कोशिश करते हैं। अगर ये मदद आपको अच्छी लगती हो तो दोस्तों हमारा प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए कृपया सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों को सब्सक्राइब कराने के लिए प्रवृत्त कीजिए। उसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।